एक बार फिर से पाकिस्तान को उम्मीदया पर बनती हुए दिखाई दिरी वड़काप दोदाते एसके सेमी-फाइनल को लेकर न्यूजिलेंड वर्सेस पाकिस्टान का मुकाबला जो बेंगलूरु के क्लिकी स्टेड़म में खेला जा रहे था उस मुकाबले में पाकिस्तान न्यूजिलेंड कुप पर डगवर्ट लूइस नहीं हमके चलत 21 नों से बड़ी जीत हासिल किया और वड़कप दुझाते हैं कि सेम फाने पोश्चन को मीद को जिन्दा रखा है पहले बलबाजी करते हैं न्यूजिलेंड ने तावरतल अंदाज में जिसमें के एन बिलियम से के पंचान बेरन और रचीन रविंद्र के सांदार सत्की पारी की बदोलत न्यूजिलेंड टीम 401 न मिलाने में काम्याब रही 400 दूरन का बड़ा टार्गेट पाकिस्तान के सामने रखी गई हालंकि जब इस टार्गेट को चेच कहने के लिए पाकिस्तान के बलबाज उत्र के बाद जब बारिष ने खलल डाला तो ऐक बड़ फीर से यहाँ पाकिस्तान की तरह पलडा भारी होता हुँद्ध दिखाई दे रहा था फिर एक तारीस होबरों में यापर टार्गेट को रिवाइज किया गया लेकिन उसके बाद फीर से बारिष ने खलल डाला और पाकि तो बड़ी अपडेट है पाकिस्तान नीजरान कुप पर एक सांदार जित हासिल कर लिया है और वड़कप दो जाते हैं इसके से फाने पहुचने को उम्मीद को जिन्दा रखा चैनले सी जुड़े रंगले अपडेट तक जय हिंद